जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। पिछली बार जब अविश्वास प्रस्ताव के ऊपर बात हुई थी तब Rahul Gandhi नरेंद्र मोदी को गले लगाने पहुंच गए थे। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है, बस इस बार नरेंद्र मोदी नहीं है लेकिन फ्लाइंग किस जरूर है। क्या कुछ हुआ इस फ्लाइंग किस वाले पूरे मुद्दे पर, इस बारे में हम बात करेंगे। साथ ही साथ एक आईएएस अफसर ने भी इस पूरे मुद्दे के ऊपर बात कही है, उनके बारे में भी बात करेंगे कि भैया उन्होंने क्या कुछ कहा है। और अगर आपने अभी तक हमारा वो पॉडकास्ट नहीं देखा जिसमें कि हम लोगों ने Tarrot Card Reading से लेकर भूत प्रेत या जिन्न जिन्नात जो होते हैं उनके बारे में बात करी है, तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ, आई बटन पे आपको उसका लिंक मिल जाएगा, उस पर जाकर ज़रूर देखें, जिससे कि आपको पता चल सके कि भैया हमारे इस एनवायरनमेंट में हमारे अलावा और कौन-कौन रहता है। दरअसल हुआ कुछ यूं कि लोकसभा में कल अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने भाषण दिया, लेकिन उनके भाषण के बाद एक विवाद पैदा हो गया। दरअसल केंद्रीय मंत्री Smriti Irani ने राहुल पर महिला सांसदों को फ्लाइंग किस देने का आरोप लगाया। इसको लेकर bjp की कई महिला सांसदों की तरफ से लोकसभा अध्यक्ष से शिकायत भी करी गई। जरा जान लेते हैं कि पूरा मामला क्या था, आखिर ऐसा क्या हुआ कि Rahul Gandhi ने संसद में फ्लाइंग किस दे दिया। दरअसल लोकसभा में कल नौ अगस्त को अविश्वास प्रस्ताव पर दूसरे दिन की बहस हो रही थी। इस पर बोलने के लिए Rahul Gandhi भी सदन में पहुंचे थे। भाषण खत्म होने के बाद जब वो सदन से बाहर निकल रहे थे तो उस वक्त उनके कुछ कागज जमीन पर गिर गए। सूत्रों के मुताबिक इन कागजों को उठाने के लिए राहुल नीचे झुके तो bjp के सांसद हंसने लगे। इस पर Rahul Gandhi ने ट्रेजरी बेंच की तरफ फ्लाइंग किस दिया और मुस्कुराते हुए निकल गए। हालांकि ये घटना कैमरे में कैद नहीं हुई, लेकिन वहां मौजूद लोगों के मुताबिक ये सब उनकी आंखों के सामने हुआ। उस समय केंद्रीय मंत्री Smriti Irani का भाषण चल रहा था। ऐसे में जब ये बात उन तक पहुंची तो उन्होंने भरे सदन में इस बात पर जिक्र कर दिया। Rahul Gandhi के बाद लोकसभा के पटल पर बोल रही Smriti Irani ने कांग्रेस नेता पर महिला सांसदों को फ्लाइंग किस देने का आरोप लगाते हुए कहा कि उन्होंने जाते जाते एक स्त्री विरोधी लक्षण के दर्शन दिए हैं। कोई अभद्र शख्स ही महिला सांसदों को फ्लाइंग किस दे सकता है। ऐसे गरिमा विहीन आचरण को इस देश के सदन ने कभी नहीं देखा। इसके साथ ही Smriti Irani ने राहुल पर महिलाओं के अपमान के भी आरोप लगाए। अब यहाँ पर क्या कुछ कहा गया ये भी जरा समझ लीजिए। केंद्रीय कृषि मंत्री और bjp सांसद शोभा करंदलाजे ने फ्लाइंग किस विवाद पर बोलते हुए Rahul Gandhi के व्यवहार को अनुचित बताया और लोकसभा अध्यक्ष के पास शिकायत दर्ज कराई। इस दौरान उनके साथ कई महिला सांसद मौजूद थी। उन सभी ने एक शिकायत पत्र पर साइन कर कड़ी कार्रवाई की मांग करी। शोभा करंदलाजे ने कहा कि सभी महिला सदस्यों को फ्लाइंग किस देकर Rahul Gandhi चले गए। ये सरासर दुर्व्यवहार है और ये एक सदस्य का अनुचित और अशोभनीय व्यवहार है। वरिष्ठ सदस्य बता रहे हैं कि ये भारत की संसद के इतिहास में पहले कभी नहीं हुआ है। ये कैसा व्यवहार है, वो किस तरह के नेता है, इसलिए हमने इसकी सीसीटीवी फुटेज लेने और उनके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए स्पीकर से शिकायत भी कर दी है। इसके अलावा bjp सांसद पूनम महाजन ने कहा कि Rahul Gandhi को तुरंत सदन से बर्खास्त किया जाना चाहिए। वहीं सांसद सुनीता दुग्गल ने कहा कि क्योंकि राहुल पश्चिमी शैली के पले बड़े हैं, इसलिए ऐसा रिजल्ट देखने को मिला है। इस घटना को लेकर पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने भी राहुल पर तीखा हमला बोला है।
उन्होंने कहा कि संसद में Rahul Gandhi ने जो आचरण दिखाया वो शालीनता के खिलाफ है। संसद में कोई फ्लाइंग किस आखिर कैसे दे सकता है। वहीं जुलाई 2018 को अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान राहुल लोकसभा के अंदर पीएम नरेंद्र मोदी की सीट पर चले गए थे और उन्हें गले लगा लिया था। और एक बार फिर अब Rahul Gandhi ने लोकसभा में बैठे ज्योतिरादित्य सिंधिया को आंख मारी थी। इसकी भी खूब चर्चा हुई थी और उस समय सिंधिया कांग्रेस में थे। लेकिन अब सदन में कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi के इस कथित अशोभनीय व्यवहार के खिलाफ विरोध जताने वाली महिला सांसदों को एक लेडी अफसर ने मणिपुर की घटना भी याद दिलाई। मध्य प्रदेश की सीनियर महिला आईएएस अफसर शैलबाला मार्टिन ने कहा है कि महिला सांसद ये भी सोचें कि मणिपुर की महिलाओं को कैसा महसूस हुआ होगा। भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस की अधिकारी का इशारा साफ तौर से हिंसाग्रस्त मणिपुर में सामने आए उस वीडियो की ओर था, जिसमें दो महिलाओं को घुमाया घुमाते हुए दिखाया गया था। आईएएस अधिकारी शैलबाला मार्टिन ने ट्विटर पर कहा, जरा सोचिए मणिपुर की महिलाओं को कैसा महसूस हुआ होगा। अपनी टिप्पणी के साथ ही मार्टिन ने संसद में राहुल के कथित व्यवहार पर लोकसभा अध्यक्ष को संबोधित एक पत्र भी साझा किया, जिस पर कई महिला सांसदों के हस्ताक्षर हैं। बता दें कि मध्य प्रदेश कैडर की नौकरशाह वर्तमान में भोपाल में मंत्रालय में सामान्य प्रशासन विभाग में अतिरिक्त सचिव के पद पर तैनात है। दरअसल आरोप है कि बुधवार को चर्चा में हिस्सा लेने के बाद Rahul Gandhi सदन से बाहर निकल रहे थे। तब सत्तारूढ़ पक्ष के कुछ सदस्यों की टीका टिप्पणी पर कांग्रेस सांसद ने फ्लाइंग किस की भाव भंगिमा प्रदर्शित करी। हालांकि राहुल के रिएक्शन का वो क्षण कैमरे में कैद नहीं हुआ। केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री Smriti Irani ने कांग्रेस नेता Rahul Gandhi पर सदन में फ्लाइंग किस की भाव भंगिमा प्रदर्शित करते हुए महिला सांसदों के प्रति अभद्र व्यवहार करने का आरोप लगाया है। ईरानी ने Rahul Gandhi को महिलाओं से द्वेष करने वाला एक शख्स बताते हुए कहा था कि सदन में पहले कभी ऐसा आचरण देखने के लिए मिला नहीं है। जाहिर सी बात है, यहाँ पर अब ये मामला जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है और इसीलिए लोग कह रहे हैं कि भैया मणिपुर से ये पूरा मामला हटकर फ्लाइंग किस पर आकर टिक गया है। मेरे सुनी फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।